अस्सलाम वालेकुम aspirants, welcome back. So as you guys know कि हमने पास्ट पेपर्स की एक सीरीज़ स्टार्ट की हुई है और उसी सीरीज़ की एक वीडियो है। वीडियो का टाइटल जैसे कि आप पढ़ रहे हैं कि CSS 2016 Pakistan affairs के MCQs का सोल्यूशन। ठीक है, तो इसमें हम 2016 का जो पेपर था पाकिस्तान अफेयर्स का, उसमें जो MCQs आए थे उनको डिस्कस करने वाले हैं, उनके सोल्यूशन को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं। The very first one is who was the first Ustad of Darul Uloom Deoband. तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि पहले तो हमने स्टेटमेंट को समझना है, उसके बाद हम ऑप्शंस की तरफ जाएंगे। तो स्टेटमेंट है who was, कौन था, the first उस्ताद, पहला उस्ताद ऑफ दारुल उलूम देवबंद। दारुल उलूम देवबंद इंस्टीट्यूट का नाम है, उसका पहला उस्ताद। अब ऑप्शंस हैं हाजी आबिद हुसैन, मौलाना महताब अली, मौलाना ज़ुल्फ़िकार अली या मौलाना मोहम्मद कासिम ननोतवी। तो D is the right answer, Maulana Mohammad Qasim Nanautavi. उसके बाद हु अमंग द फॉलोइंग, मुंदरजा ज़ैल में से कौन मुग़ल रूलर्स, मुग़ल जो हुक्मरान थे, वाज अ कंटेम्प्रेरी, वो हम असर था, यानी सेम टाइम में था, सेम एज में था, of Queen Elizabeth one of England. यानी मुग़ल रूलर्स जो था उस टाइम इनमें से कौन सा रूल कर रहा था जिस टाइम इंग्लैंड में क्वीन एलिजाबेथ वन रूल कर रही थी। तो हमारे पास ऑप्शंस हैं हुमायूं, अकबर, जहांगीर या शाहजहां। तो उस टाइम अकबर रूल कर रहा था, Akbar is the right answer. Then ruling party in Punjab after 1937 elections was. Ruling party मतलब जो रूल कर रही थी, हुकूमत कर रही थी इन पंजाब, पंजाब में आफ्टर 1937 इलेक्शंस, 1937 के इलेक्शंस के बाद वाज, अब वो कौन सी पार्टी थी? Hindu election board, Khalsa national board, unionist party या अकालिस। तो यूनियनिस्ट पार्टी ऐसी पार्टी थी जो 1937 के इलेक्शंस के बाद पंजाब में रूल कर रही थी। Who was the author of the book The Spirit of Islam? यानी who was, कौन था, the author, लिखारी या राइटर ऑफ द बुक, किताब का द स्पिरिट ऑफ इस्लाम। तो द स्पिरिट ऑफ इस्लाम का राइटर हमने बताना है। ऑप्शंस हैं यसीर लतीफ़ हमदानी, सैयद अमीर अली, महादेव गोविंद रानाडे, मेजर आर डी ओसबॉर्न। तो Syed Amir Ali is the right answer. उसके बाद we have learned nothing from history written by, ये पूरी एक बुक है, नेम है उसका we have learned nothing from history, कि हमने तारीख से कुछ नहीं सीखा, रिटन बाय, इसको किसने लिखा था?
Hasan Askari Rizvi, Air Marshal M Asghar Khan, Ayesha Siddiqa, Mushahid Hussain Syed. तो Air Marshal M Asghar Khan is the right answer. The Last Mughal the Fall of a Dynasty, ये पूरा नेम है, डायनेस्टी के आगे दिल्ली भी 1857 ये पूरा नेम है, ठीक है। अ, तो इसको रिटन किसने किया था, मतलब इसको लिखा किसने था? William Dalrymple, Dervla Murphy, Andre Aciman, Sean O'Reilly. तो विलियम डेलरिम्पल जो था उसने The Last Mughal the Fall of Dynasty Delhi 1857 को लिखा था। Foundation stone of the historic Islamia College Peshawar ICP was laid by. Foundation stone यानी उसकी जो बुनियादी पत्थर था, उसकी जो बुनियाद रखी गई थी ऑफ द हिस्टोरिक तारीखी इस्लामिया कॉलेज पेशावर की वाज लेड बाय, यानी वो किसने रखी थी, उसकी बुनियाद किसने रखी। ऑप्शंस देखते हैं, sir Sahibzada Abdul Qayyum Khan, Haji Sahib of Turangzai, Sir George Roos Capel, Bibi Gul the widow of Khairullah Khan. तो Sir Sahibzada Abdul Qayyum Khan is the right answer. उसके बाद आर्य समाज मूवमेंट लॉन्च्ड बाय, यानी जो आर्य समाज मूवमेंट थी, जो एक तबलीग थी या जो भी हम इसको कह लें, इट वाज लॉन्च्ड बाय कि उसको किसने शुरू किया, उसका आगाज़ किसने किया। तो ऑप्शंस हैं करसामजी तिवारी, स्वामी दयानंद सरस्वती या दयानदाना लाला हंसराज या लाला लजपत राय। तो Swami Dayanand Saraswati is the right answer. उसके बाद है which infamous law was passed by Lord Dalhousie. Which कौन सा, इनफेमस कहते हैं बदनाम को, ठीक है, बदनाम लॉ कानून वाज पास्ड बाय, पास किया था लॉर्ड डलहौसी ने। तो देखते हैं कौन कौन से हैं options. Indian Slavery Act 1843, Hindu Widows Remarriage Act 1856, Caste Disabilities Removal Act 1850 या डॉक्ट्रीन ऑफ लैप्स। तो Doctrine of Lapse was passed by Lord Dalhousie. उसके बाद बुक यानी किताब, गोल्ड एंड गन्स किताब का नाम है, पब्लिश्ड इन 1945 कि वो 1945 में पब्लिश हुई, वाज बैंड इन 1947 कि उन्नीस सौ सैंतालीस में उसे बैन कर दिया गया था। NWFP Khyber Pakhtunkhwa by, अब वो किसने बैन किया है ये बताना है हमने। डॉक्टर खान साहिब, अब्दुल कयूम खान, अब्दुल रऊफ सिमाब या खान अब्दुल गफ्फार खान। तो अब्दुल कयूम खान ने इसको बैन किया था।
Most important offer by Muslims in Delhi proposal was, most important यानी सबसे अहम ऑफर बाय मुस्लिम्स, मुसलमानों की तरफ से इन दिल्ली, दिल्ली में प्रपोजल वाज, दिल्ली का जो प्रपोजल था उसमें सबसे इंपॉर्टेंट ऑफर कौन सी थी? Options are constitutional reforms in NWFP Balochistan, separatism of Sindh from Bombay, one third seat for Muslims या giving up separate electorate demand. तो giving up separate electorate demand ये उनकी सबसे इंपॉर्टेंट ऑफर थी। उसके बाद why Simon Commission was failed, यानी सीमन कमीशन क्यों नाकाम हुआ? There was no Indian member in the commission, या Indians never wanted the review of the working of the Act of 1919, या it recommended that diarchy in the provinces should be abolished, या none of these. तो there was no Indian member in the commission is the right answer. कि सीमन कमीशन में कोई इंडियन मेंबर था ही नहीं, तो उसमें ज़ाहिर है फेल ही होना था, वो वन साइडेड तो नहीं हो सकता था। उसके बाद who helped Liaquat Ali Khan to make objectives resolution? Who helped, किसने मदद की लियाकत अली खान की टू मेक कि वो बना सके ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन? अब पीर ऑफ मंकी शरीफ, मौलाना शबीर अहमद उस्मानी, मौलाना अकरम खान या मौलाना मौदूदी? तो Maulana Shabir Ahmad Usmani is the right answer. Who was Pakistan first law minister? Pakistan का पहला लॉ मिनिस्टर कौन था? And interim head of constituent assembly, और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का इंटरिम हेड भी था। अब वो कौन था? चंद्रा चट्टोपाध्याय, उसके बाद है भूपेंद्र कुमार दत्ता या जोगिंद्रा नाथ मंडल या राजकुमार चक्रवर्ती। तो Jogendra Nath Mandal is the right answer. Which charismatic Bengali leader was PM of Bangladesh? मतलब ऐसा कौन सा बंगाली लीडर था जो पीएम ऑफ बांग्लादेश भी था, यानी उसका प्राइम मिनिस्टर भी था बांग्लादेश का? हुसैन शहीद सहरवर्दी, ख्वाजा नजीमुद्दीन, नूरुल अमीन या नन ऑफ दीज। तो इनमें से कोई भी राइट आंसर नहीं है, तो none of these would be the best suitable answer. उसके बाद Pirpur report of 1938 prepared by, यानी जो पीरपुर रिपोर्ट थी 1938 की, उसको किसने तैयार किया था? एस एम शरीफ, राजा सैयद मोहम्मद मेहदी, फजलुल हक ऑफ बंगाल या जी एस सचर। तो Raja Syed Mohammad Mehdi is the right answer. Then 1970 election was held under, कि जो 1970 इलेक्शन था वो किसके ज़ेर असर हुआ? Adult franchise basis, non party basis, LFO यानी लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर या नन ऑफ दीज। तो वो एलएफओ यानी लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के अंडर हुआ था।
What was the purpose twenty first amendment in constitution? यानी व्हाट वाज द पर्पस, क्या मकसद था ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट यानी इक्कीसवीं जो तरमीम थी इन कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा जो आइन है उसमें, उसका मकसद क्या था? अब देखते हैं ऑप्शंस क्या हैं। The establishment of the military courts, impose Sharia law, created speedy trial court for three years या removed the power of president of Pakistan. तो establishment of military courts is the right answer. यही वजह थी कि इक्कीसवीं तरमीम जो है आइन में प्रपोज की गई। Quaid Azam solar park located near, यानी जो कायद आज़म सोलर पार्क है वो किसके करीब वाक़ है? मुल्तान, बहावलपुर, सकर या रहीम यार खां? तो वो बहावलपुर के करीब वाक़ है। And the last one is live storage capacity of Tarbela reservoir had declined more than. Live यानी बराह रास्त स्टोरेज कैपेसिटी कि उसमें कितनी इस्तिताअत है, वो कितनी चीज़ स्टोर कर सकता है। ऑफ तरबेला रिजर्वायर, जो तरबेला के ज़खायर हैं, हैड डिक्लाइंड, वो कमी हो गई है, मोर देन मतलब कितनी परसेंट उसमें कमी हो गई है? Thirty point five percent, thirty two point five percent, thirty three point five percent या थर्टी एट पॉइंट फाइव परसेंट? तो thirty three point five percent is the right answer. That's it for today. Thank you.